नमस्कार, मैं हूँ वीरेंद्र द्विवेदी और आप देख रहे हैं Adhikar Express. आप ग्रामीण क्षेत्र में रहते हैं तो आप अवश्य जानते होंगे कि ग्राम पंचायत के कार्यों को संपन्न करने के लिए उत्तर प्रदेश की हर ग्राम पंचायत में एक ग्राम पंचायत अधिकारी की नियुक्ति की गई है, जो ग्राम प्रधान का सचिव होता है, जिसे ग्राम विकास अधिकारी भी कहा जाता है। ग्राम पंचायत अधिकारी और ग्राम विकास अधिकारी एक ही पद के दो नाम हैं। हालाँकि ग्राम विकास अधिकारी ग्रामीण विकास मंत्रालय का कर्मचारी होता है, जबकि ग्राम पंचायत अधिकारी पंचायती राज विभाग का कर्मचारी होता है। यद्यपि यह हो सकता है कि कुछ लोगों को पता ही ना हो कि ग्राम पंचायत अधिकारी कौन होता है, उसके दायित्व तो क्या होते हैं और इस पद के लिए सरकार ने योग्यताएँ क्या निर्धारित की हैं। चलिए सबसे पहले हम आपको विस्तार से बताते हैं कि ग्राम पंचायत में ग्राम पंचायत अधिकारी कौन होता है। ग्राम पंचायत अधिकारी पंचायती राज विभाग के अंतर्गत समूह ग स्तर का अधिकारी होता है। इसकी नियुक्ति राज्य सरकार के द्वारा की जाती है। ग्राम पंचायत अधिकारी एक गैर राजपत्रित सरकारी अधिकारी होता है, जिसे पहले पंचायत सेवक के नाम से भी जाना जाता था। इसकी नियुक्ति राज्य सरकार प्रतियोगिता परीक्षा के माध्यम से हर ग्राम पंचायत के लिए करती है, जो ग्राम प्रधान के सचिव के रूप में कार्य करते हैं। ये ग्राम प्रधान के साथ मिलकर गाँव के विकास के बारे में रूपरेखा तैयार करते हैं। ग्राम प्रधान और ग्राम पंचायत अधिकारी दोनों गाँव के विकास के लिए मिलकर कार्य करते हैं। कुछ वर्षों की सेवा के पश्चात ग्राम पंचायत अधिकारी को वरिष्ठता के आधार पर पदोन्नत करके सहायक विकास अधिकारी पंचायत बना दिया जाता है और फिर सहायक विकास अधिकारी पंचायत के पद पर कुछ और वर्षों की सेवा करने के पश्चात वरिष्ठता के आधार पर खंड विकास अधिकारी के पद पर पदोन्नत कर दिया जाता है। जहाँ तक वेतनमान का प्रश्न है तो ग्राम पंचायत अधिकारी को इस पद पर सेवा के समय वेतनमान 5200 से 20200 रुपए तथा ग्रेड पे 2000 रुपए मिलता है, जो कि वरिष्ठता के साथ बढ़ता रहता है। अब हम आपको विस्तार से बताने जा रहे हैं कि ग्राम पंचायत अधिकारी के कार्य यानी दायित्व तो क्या होते हैं। सरकार द्वारा नियुक्त एक ग्राम पंचायत अधिकारी के अंतर्गत कई गाँव होते हैं। इन्हें पंचायत कार्यालय का प्रभारी भी कहा जाता है। ग्राम पंचायत अधिकारी का कार्य उत्तर प्रदेश सरकार की विभिन्न योजनाओं को लागू करना तथा गाँव के प्रधान के साथ मिलकर गाँव का विकास करना। गाँव के विकास के लिए ग्राम प्रधान को सही नीति को लागू करने का सुझाव देना, पंचायत प्रतिनिधियों से पंचायत की वार्षिक योजनाओं पर चर्चा करना, पंचायत समिति द्वारा पास किए गए वार्षिक बजट को तैयार करना और समेकित योजना जिला परिषद को प्रस्तुत करना।
ग्राम पंचायत में बैठक के माध्यम से गाँव में सरकार द्वारा बनाई गई वार्षिक राज्य योजनाओं को बताना, गाँव के विकास के लिए प्रधान को मिलने वाले फंड के सही उपयोग को सुनिश्चित करना, राज्य सरकार की योजनाओं, बजट और जनप्रतिनिधियों द्वारा पारित कार्य का रिकॉर्ड रखना, समय समय पर राज्य सरकार द्वारा चलाई जाने वाली योजनाओं की निगरानी करना तथा उसकी रिपोर्ट वरिष्ठ अधिकारी तक पहुंचाना, अपने वरिष्ठ अधिकारियों के द्वारा दिए गए सभी कार्यों को पूर्ण करना, सरकार या जिला परिषद द्वारा दिए जाने वाले कृषि भूमि सुधार और मिट्टी संरक्षण, लघु सिंचाई, गरीबी उन्मूलन कार्यक्रम, पशुपालन आदि की देखभाल करना, गाँव की स्वच्छता का ध्यान रखना, गाँव में व्यवस्थित रूप से साफ सफाई करवाना, स्वच्छ पानी के लिए जल प्रबंधन का रखरखाव करना तथा उसकी उचित व्यवस्था करना, खाद भंडारण के लिए स्थानों का सही चुनाव करना और इसके लिए स्थान आवंटित करना, गाँव में कृषि उद्योग और वाणिज्य के विकास में सहायता करना, ग्राम पंचायत में शैक्षणिक, स्वास्थ्य, कृषि और संचार सुविधा का प्रचार करना और पशुओं के लिए सरकारी चारागाह बनवाना और उनकी देखभाल करना, जन्म, मृत्यु और विवाह के रूप में पंजीकरण करना और अन्य अभिलेखों का रखरखाव करना, स्वच्छ भारत, पिछड़ा क्षेत्र अनुदान निधि, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना, राजीव गांधी पंचायत सशक्तिकरण अभियान आदि जैसी नीतियों को लागू करना और गाँव के स्कूल में बनने वाले मिड डे मील का निरीक्षण करना और यह सुनिश्चित करना कि छात्रों को प्रतिदिन भोजन मिल रहा है या नहीं और खाने के लिए आने वाले पैसे का सही उपयोग हो रहा है या नहीं। अब यदि आप लोगों में से कोई ग्राम पंचायत अधिकारी के पद के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो इसके लिए सरकार ने कौन-कौन सी योग्यताएँ निर्धारित की हैं, चलिए आपको बताते हैं। ग्राम पंचायत अधिकारी बनने के लिए अभ्यर्थी की न्यूनतम आयु 18 वर्ष तथा अधिकतम आयु 40 वर्ष होनी चाहिए। आरक्षित वर्ग के ओबीसी वर्ग के अभ्यर्थियों को 3 वर्ष तथा एससी एसटी के आयु में 5 वर्ष की छूट दी जाती है। हालाँकि अन्य राज्यों में आयु का निर्धारण अलग हो सकता है। ग्राम पंचायत अधिकारी बनने के लिए अभ्यर्थी को राज्य सरकार द्वारा आयोजित उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की परीक्षा को पास करना होता है। इस पद के लिए अभ्यर्थी को न्यूनतम 12वीं परीक्षा पास होना चाहिए। इसके साथ ही ट्रिपल सी का प्रमाण पत्र भी होना चाहिए। हालाँकि दूसरे राज्यों में योग्यता का निर्धारण अलग-अलग हो सकता है। ग्राम पंचायत अधिकारी के विषय में अब तक दी गई जानकारियों से आपको पता चल गया होगा कि ग्राम पंचायत अधिकारी कौन होता है, उसके दायित्व तो क्या होते हैं, उसकी नियुक्ति के लिए सरकार ने क्या योग्यताएँ निर्धारित की हैं।
हालाँकि ग्राम पंचायतों में नियुक्त कई ग्राम पंचायत अधिकारी अपने दायित्व का सच्चाई से निर्वाह कर रहे हैं, लेकिन अभी भी अधिकतर ग्राम पंचायत अधिकारी ऐसे हैं जो ग्राम प्रधान के साथ मिलकर सरेआम सरकारी योजनाओं के पैसे लूटने में लगे हुए हैं। मनरेगा से लेकर साफ सफाई, हैंडपंपों का रखरखाव, वृद्धावस्था, विधवा, गरीब पेंशन, छात्रवृत्ति वितरण, राशन कार्ड तथा सड़क खड़ंजा और नाली बनवाने के नाम पर योजनाओं का पैसा दोनों हाथ से लूट रहे हैं। जहां तक कार्रवाई की बात है तो कभी-कभार वरिष्ठ अधिकारी एक दो ग्राम पंचायत अधिकारियों के निलंबन की खानापूर्ति कर देते हैं, लेकिन कठोर कार्रवाई नहीं करते हैं। इसीलिए भ्रष्ट ग्राम पंचायत अधिकारियों का कहना है कि जब गांव से लेकर जिले तक सभी अधिकारी योजनाओं में अपना अपना कमीशन ले रहे हैं तो भला यह वह कार्रवाई किसके विरुद्ध करेंगे। अब ऐसी दशा में भला सामान्य जनता करे तो क्या करे। वह अपने खून पसीने की कमाई का दिया हुआ टैक्स यानी कर अपने सामने लुटता हुआ बेबस देखती रहती है, लेकिन इन भ्रष्ट अधिकारियों के विरुद्ध कुछ नहीं कर पाती है। अब यदि आपके मन में किसी प्रकार का कोई प्रश्न या सुझाव हो तो आप नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया दे सकते हैं। आज बस इतना ही, धन्यवाद। Adhikar Express के अगले वीडियो को देखने के लिए आप लाइक और सब्सक्राइब करें, साथ ही सूचना प्राप्त करने के लिए घंटी को अवश्य दबाएं। अपने अधिकारों की स्वतंत्र पत्रकारिता को बचाए रखने के लिए Adhikar Express डॉट कॉम के होम पेज पर जाएं और हमें हर माह दस रुपए का सहयोग करें।